तो दोस्तों, हमारी आज की वीडियो है drum winder के बारे में। आपने पुरानी खदानों में वर्कर्स को एक cage में बैठकर धरती के नीचे जाते हुए मूवीज़ या टीवी में ज़रूर देखा होगा। उस cage के ऊपर एक रोप जो उन्हें नीचे पहुंचाता है वह बड़े-बड़े drum से जुड़ा रहता है। उस ड्रम्स का संचालन किस तरह होता है, कैसे काम करता है, इन ड्रम्स के टाइप क्या-क्या होते हैं, इनके एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इन सभी के विषय में इस वीडियो में चर्चा की जाएगी। तो without wasting any time let's video start. Drum winding, इसमें cage को उठाने के लिए drum का उपयोग किया जाता है जिसे electric power से चलाया जाता है और इस पूरी प्रोसेस को drum winding कहते हैं। drum winding में जो drum यूज होता है उस पर cylindrical flange फिट किए होते हैं दोनों साइडों पर, और इन दोनों साइडों पे रोप लिपटा हुआ रहता है। दोनों साइड के रोप के लपेटनों की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है, यानी कि लेफ्ट साइड के flange के रोप की दिशा राइट साइड के flange के रोप की दिशा से विपरीत होती है। Drum को कंट्रोल करने के लिए ब्रेक्स का उपयोग किया जाता है। ब्रेक्स के लिए drum की परिधि या dia पर 150 mm से 200 mm तक चौड़े ब्रेक पैड लगे होते हैं, जिनकी सहायता से drum की गति को कंट्रोल किया जाता है, उन्हें रोका जाता है। winding के लिए आवश्यक रस्से के अतिरिक्त थोड़ा सा रस्सा एक्स्ट्रा में रखा जाता है। इस एक्स्ट्रा रस्से को flange के पास एक छेद होता है, उस छेद से अतिरिक्त रस्से को drum के अंदर के axle पर फिट कर दिया जाता है और फिट करने के बाद इसे लॉक कर देते हैं। आसान भाषा में समझा जाए तो drum पर एक छेद होता है जिससे एक्स्ट्रा रोप को ले जाकर drum का axle पर फिट कर देते हैं और लॉक कर देते हैं। लेकिन इसकी एक कंडीशन होती है, यदि हमें cage को सिर्फ एक ही लेवल पर उतारना है तो ये विधि उपयुक्त है, यानी कि cage एक ही लेवल में रुकेगा। जैसे मल्टीपल लेवल होते हैं किसी खदान में तो उसके लिए ये विधि उपयुक्त नहीं होती। उसके लिए drum पर क्लच फिट किए जाते हैं। आपने देखा होगा Underground माइंस में जब कभी आप गए होंगे तो बहुत सारे लेवल होते हैं, कोल सीम होती है जिनमें वर्कर काम करते हैं। तो यदि आपको अलग-अलग लेवल पे काम करना है तो वर्कर्स को भी अलग-अलग लेवल पर उतारना पड़ेगा, वहाँ मटेरियल पहुँचाना पड़ेगा। तो उस पर axle के साथ फिट करने की जगह पर क्लच फिट किया जाता है, जिसकी सहायता से अलग-अलग लेवल पे ऑपरेटर cage को रोकता है, जिससे मटेरियल और वर्कर्स का आदान-प्रदान ठीक से होता है। सामान्यतः जो winding रोप रहता है वो drum पर एक लेयर में ही होता है, लेकिन यदि माइंस डीप है, गहरी है, तो अधिक लेयर में winding रोप रखा जाता है। अब देख लेते हैं कि winding drum काम कैसे करता है। तो कल्पना कर लीजिए दो टब हैं, जिस समय लोडेड टब वाला cage नीचे से ऊपर उठाया जाता है, उसी टाइम दूसरा cage shaft head से नीचे की ओर भेजा जाता है।
इस तरह ये पूरी winding प्रोसेस बैलेंस्ड रहती है। ये नॉर्मल प्रोसेस है। winding रोप का एक सिरा hoisting drum से फिक्स्ड रहता है और दूसरा एंड cage से जुड़ा रहता है। लेकिन यदि शाफ्ट का आकार छोटा है या जहां ज़्यादा स्पेस नहीं होता वहां पे दो cage लगाने की व्यवस्था नहीं रहती। कई बार जियोलॉजिकल और इकोनॉमिकल भी ये पॉसिबल नहीं होता, तो ऐसे स्थान पर पिंजरे के स्थान पर एक वेट इस्तेमाल किया जाता है जिससे शाफ्ट cage बैलेंस रहता है। और यदि अधिक संतुलन की आवश्यकता पड़ती है तो उसके स्थान पर टेल रोप का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन भारत में इसका उपयोग नहीं किया जाता है। अब आगे बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ drum winding की। तो माइंस में कई तरह के drum इस्तेमाल किए जाते हैं। इनमें मुख्य है cylindrical drum, conical drum, cylindro conical drum, bi cylindrical conical drum. तो शुरुआत करते हैं cylindrical drum से। तो cylindrical drum मुख्य रूप से कम गहराई में यूज किए जाते हैं। गहरे शाफ्ट में रोप का वजन ठीक से प्रभावशाली नहीं, अतः अधिक गहराई के शाफ्ट में इसका उपयोग नहीं किया जाता है। इसको ऑपरेट करना काफ़ी आसान होता है और कंस्ट्रक्शन काफ़ी मजबूत। अब देखते हैं एडवांटेजेस ऑफ cylindrical drum. तो ऑपरेशन सिंपल है, इसका कंस्ट्रक्शन मजबूत होता है, यही इसके मेन एडवांटेजेस हैं। अब देख लेते हैं इसके डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं। तो अधिक डेप्थ वाले शाफ्ट में इसका यूज़ नहीं कर सकते, बैलेंसिंग पर्पस के लिए टेल रोप का यूज़ किया जा सकता है। अब आगे बात कर लेते हैं conical drum की। conical drum सतह के बीच से हैंच की तरफ स्लीपर होती है। बैलेंस के लिए इसमें टेल रोप का इस्तेमाल नहीं होता क्योंकि इसकी बैलेंसिंग बहुत अच्छी होती है। रोप लपेटने के लिए सिर्फ आधा drum ही उपयोग हो पाता है। कॉइल का लेमिनेशन होने के कारण drum को गहरे शाफ्ट में यूज नहीं किया जा सकता। अब आगे बात कर लेते हैं cylindro conical drum की। तो cylindro conical drum के बीच वाला भाग सिलेंड्रिकल होता है और साइड के दोनों भाग हैंच की तरफ स्लीपर होते हैं conical drum की तरह। मतलब कि ये conical drum और cylindrical drum का मिला जुला रूप है। दोनों ड्रम्स की खूबियों को लेकर ये drum बनाया जाता है। इस टाइप के drum मध्यम गहराई के शाफ्ट में यूज किए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके एडवांटेजेस की। तो रोप लपेटने के लिए पर्याप्त स्पेस रहता है, इसमें winding के लिए भी अधिक स्पेस रहता है। अब बात कर लेते हैं इसके डिसएडवांटेजेस की। तो इसका एक ही डिसएडवांटेज है कि इस drum की डिज़ाइन और वर्किंग इजी नहीं है। अब आगे बात कर लेते हैं बाई cylindro conical drum. तो इस तरह के drum विशेषता उन खदानों के लिए बनाए जाते हैं जो काफ़ी डीप होती है। इसका कंस्ट्रक्शन बहुत ही हार्ड होता है। ये drum विभिन्न आकार के drum के साथ स्लोप सरफेस के साथ बनाए जाते हैं। अब देख लेते हैं इसके एडवांटेजेस क्या हैं। तो बैलेंसिंग पर्पस के लिए टेल रोप की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार के drum में पावर और समय कम लगता है। अब बात कर लेते हैं इसके डिसएडवांटेजेस के। तो इस प्रकार के drum मल्टी डेकिंग के लिए यूज नहीं किया जा सकता। जिस तरह एक के ऊपर cage जुड़े हुए रहते हैं इसे मल्टी डेकिंग कहते हैं। इस प्रकार के drum काफ़ी भारी और कॉस्टली होते हैं, लेकिन अधिक गहरी खदानों के लिए बहुत सुटेबल होते हैं, इसलिए इनका उपयोग किया जाता है।
तो दोस्तों ये थी एक पूरी कंप्लीट जानकारी drum winding के ऊपर, जो कि माइनिंग से रिलेटेड एग्जाम में आपकी काफ़ी हेल्प करेगी। आशा करता हूँ बहुत सारे लोग के कॉन्सेप्ट आज क्लियर हुए होंगे। और यदि आपको अभी भी कोई शंका है तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी उस समस्या को भी हल किया जा सके। और दोस्तों यदि आपको इसको डिटेल में पढ़ना है और इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में Mining Papa की वेबसाइट लिंक दे दी गई है, वहां जाकर आप फ्री में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने बहुत सारी ऐसी वेबसाइट देखी है जहां पर पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए चार्ज मांगा जाता है, लेकिन इस वेबसाइट में जाकर आप सारी जानकारी और पीडीएफ फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और इसका उपयोग अपनी स्टडी में कर सकते हैं। और इसी तरह के काफ़ी सारे टॉपिक आपको वहाँ मिल जाएंगे जो कि बोलचाल की भाषा में यानी कि टेक्निकल लैंग्वेज में बनाए गए हैं, ताकि स्टूडेंट इसको काफ़ी इजीली समझ सकें और उनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें, अपने माइनिंग के दोस्तों के साथ इसे ज़रूर ज़रूर शेयर करें और अपना सपोर्ट और प्यार दिखाते हुए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।